भारतीय विद्या भवन के एनुअल स्टडी टूर में आयोजित कल्चरल प्रोग्राम का आनंद उठाने पहुँचे भवन के पूर्व छात्र योगेश कुमार। हमारे साथ की गई बातचीत में उन्होंने भवन से जुड़ी पुरानी यादें साझा करी। आइए नजर डालते हैं इस खास रिपोर्ट पर।
भवन का स्टडी टूर ज़ोरों शोरों से आगे बढ़ रहा है और हर शाम यहाँ अलग अलग ग्रुप का कल्चरल प्रोग्राम होता है। ऐसे ही कल शाम के कल्चरल प्रोग्राम में पहुँचे भवन के ही एक्स स्टूडेंट योगेश जी, जो 2006 बैच में आरटीवीजे के स्टूडेंट रह चुके हैं और अभी जर्नलिज्म की फील्ड में बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। आइए देखते हैं उनके द्वारा शेयर करी हुई बातों की गपशप। फिलहाल हम मौजूद हैं गढ़वाल विकास मंडल निगम में और आज हमारे साथ कल्चरल प्रोग्राम देखने के लिए स्पेशली भवन के ही एक्स स्टूडेंट हमारे साथ मौजूद हैं। आइए हम इनसे बात करते हैं। सर, आपका यहाँ आने का कोई स्पेसिफिक पर्पस?
पर्पज़ यही है कि इत्तेफाक से हम ऋषिकेश में थे और आज हमारी मुलाकात विशाल सर से हो गई। तो उन्होंने कहा कि हम कल्चरल टूर पे आए हुए हैं तो काफ़ी अच्छा होगा कि हम आगे शाम को कल्चरल प्रोग्राम देखें। इसी बहाने बाटकर सर से मुलाकात हो जाएगी और नए स्टूडेंट्स का काम भी देखने को मिलेगा। क्योंकि स्टडी टूर बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है इस मायने में कि आप पहली बार आपको ऑन हैंड एक्सपीरियंस मिलता है कि किस तरीके से शूट करना है, क्या करना है, या फिर कैसे कंपोजिशन होता है, कैसे डायरेक्शन होता है, या फिर रिपोर्टिंग कैसे करते हैं। आ, क्योंकि उससे पहले चार पाँच महीने आपने जो कुछ भी सीखा होता है वो थ्योरी होती है मोस्टली, है ना, कोई भी प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट आप नहीं करते हैं। तो ये पहला एक्सपीरियंस होता है इन फील्ड, जिसमें कि ऑफ कोर्स गलतियाँ बहुत सारी होती हैं, होनी भी चाहिए, क्योंकि अक्सर लोग गलतियों से ही सीखते हैं। तो जो भी आप यहाँ बनाएंगे और भी जाके एडिट करेंगे, उसके बाद देखेंगे और तो आपको समझ में आएगा कि कहाँ कहाँ क्या अच्छा हो सकता था या क्या कहाँ क्या छूट गया, कैसे उसको और बेहतर बना सकते थे। और उसके बाद जब कोर्स एंड होता है, जब आप फाइनल प्रोजेक्ट्स करेंगे और उन प्रोजेक्ट्स को जब आप बनाएंगे तो यहाँ की गलतियाँ सुधारने का मौका आपको वहाँ मिलेगा। तब आपको पता चलेगा कितना फ़र्क आया यहाँ के प्रोजेक्ट्स में और फाइनल प्रोजेक्ट्स में। तो इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टूर है।
जैसे कि आपने देखा कि ये एक्साइटमेंट लेवल है यहाँ के कल्चरल प्रोग्राम का और ये एक्स स्टूडेंट भी कितने एक्साइटेड हैं कल्चरल प्रोग्राम देखने के लिए। धन्यवाद इनका हमारे साथ जुड़ने के लिए। और मैं तान्या, कैमरामैन मंजीत के साथ, Caarvaan News.